नमस्कार, मेरा नाम है शिवांगी और आप देख रहे हैं सारा सच। आज इस वीडियो में जानेंगे Congress रैली में ramleela Maidan में Rahul Gandhi बोले सिर्फ Congress के कार्यकर्ता ही देश को बचा सकते हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। ramleela Maidan में महंगाई, बेरोजगारी और आवश्यक वस्तुओं पर माल एवं सेवा कर यानी जीएसटी में वृद्धि को लेकर आज Congress की रैली हुई। Congress नेता Rahul Gandhi और पार्टी के कई अन्य नेता महंगाई पर Halla Bol Reilly को संबोधित किया। इसमें देश के अन्य हिस्सों के अलावा दिल्ली, हरियाणा और उत्तर प्रदेश के पार्टी कार्यकर्ता शामिल हुए। Congress के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi ने देश में कुछ लोग जानबूझकर न-, नफरत एवं डर का माहौल पैदा कर रहे हैं। उन्होंने Congress की महंगाई पर Halla Bol Reilly में यह दावा भी किया कि नरेंद्र मोदी सरकार में भविष्य का डर, महंगाई का डर और बेरोजगारी का डर बढ़ता जा रहा है। यह रैली सात सितंबर से कन्याकुमारी से कश्मीर तक विपक्षी पार्टी की पैंतीस सौ किलोमीटर की bharatjodoyatra से पहल, पहले हो गई, जहां Rahul Gandhi देश भर में यात्रा कर महंगाई और बेरोजगारी के मुद्दों पर जोर देंगे और सांप्रदायिक सद्भाव को बढ़ावा देंगे। bharatjodoyatra Congress पार्टी का अब तक का सबसे बड़ा जनसंपर्क कार्यक्रम है, जहां पार्टी के नेता जमीनी स्तर पर आम लोगों तक पहुंचेंगे। Congress महंगाई और बेरोजगारी को लेकर सरकार पर हमला करती रही है और कहती रही है कि ये आम लोगों के मुद्दे हैं और इस पर सभी मंचों पर चर्चा होनी चाहिए। आइए आपको बताते हैं कि Rahul Gandhi और बाकी दूसरे नेताओं के संबोधन की कुछ खास बातों को। इस रैली में Rahul Gandhi ने कहा, मीडिया, न्यायपालिका, निर्वाचन आयोग जैसी संस्थाओं पर दबाव बढ़ रहा है। सरकार उन सभी पर हमला बोल रही है। Halla Bol Reilly में Congress सांसद Rahul Gandhi ने कहा, जो आज बेरोजगारी दिख रही है वो आने वाले समय में और भी बढ़ेगी। मीडिया देशवासियों को डराती है और इससे नफरत पैदा होती है। वहीं देश में भविष्य, महंगाई और बेरोजगारी का डर बढ़ता जा रहा है, जिसकी वजह से देश में नफरत बढ़ रही है। नफरत से लोग और देश बढ़ता है, जिससे देश कमजोर होता है। देश की हालत आपको दिख रही है। जब से बीजेपी की सरकार आई है तब से देश में नफरत और क्रोध बढ़ता जा रहा है। Rahul Gandhi का कहना है कि देश में नफरत और क्रोध बढ़ता ही जा रहा है। मौजूदा समय में सरकार लोगों को डरा रही है। उन्होंने कहा कि इस डर का फायदा किसान और मजदूरों को नहीं हो रहा है। वहीं आपको बता दें कि प्रियंका गांधी तो आज रैली में हिस्सा नहीं ले रही है, लेकिन सोशल मीडिया के जरिए इस रैली को लेकर वो लगातार अपनी बातें रख रही है। उन्होंने ट्विटर पर लिखा, आम जनता महंगाई से परेशान है, लोगों के लिए परिवार पालना मुश्किल हो गया है, आम लोग अपनी जरूरतों की चीज नहीं खरीद पा रहे हैं, लेकिन भाजपा सरकार को जनता की तफ-, तकलीफ नहीं दिखती। Congress अध्यक्ष सोनिया गांधी इलाज के लिए देश से बाहर गई है और पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी भी उनके साथ गई है। इस कारण दोनों कार्य-, कार्यक्रमों में भाग नहीं ले सकी। Rahul Gandhi भी अपने मां के सोनिया गांधी के साथ विदेश में थे, लेकिन वो लौट आए हैं और आज रैली में हिस्सा ले रहे हैं। वहीं आपको बता दें कि कमलनाथ ने कहा, लोगों का यह हुजूम इस बात का गवाह है कि लोग देश में बढ़ती कमर तोड़ महंगाई के खिलाफ एकजुट हो चुकी है, घरों से निकल चुके हैं। हमारा ये आगाज अन्यायी सत्ताधारियों और महंगाई के अंत की शुरुआत है।
वहीं दूसरी ओर पार्टी महासचिव जयराम रमेश, केसी वेणुगोपाल और अजय माकन और कुछ अन्य नेताओं ने Congress की महंगाई पर Halla Bol Reilly से एक दिन पहले ramleela Maidan में केंद्र सरकार पर अपने उद्योगपति मित्रों को फायदा पहुंचाने का भी आरोप लगाया। रमेश ने आरोप लगाया है कि भाजपा और उनके प्रवक्ता महंगाई और बेरोजगारी के खिलाफ Congress के अभियान तथा bharatjodoyatra से ध्यान भटकाने की कोशिश कर रहे हैं। माकन ने आगे कहा कि Congress पार्टी और Rahul Gandhi सांसद संसद और सड़क पर महंगाई के खिलाफ और जनता के हितों की लड़ाई लड़ रहे हैं। देश के अंदर महंगाई और बेरोजगारी बढ़ रही है, लेकिन सरकार असंवेदनशील बनी हुई है। मोदी सरकार के पिछले आठ वर्षों के कार्यकाल को देखें तो यह सवाल उठता है कि क्या किसी तरह से कर में कटौती हुई, क्या जनता को किसी तरह की राहत दी गई? माकन ने दावा किया है कि सिर्फ कॉरपोरेट कर में कटौती की गई ताकि सरकार के उद्योगपति मित्रों को फायदा मिल सके। आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए देखते रहे सारा सच।